पिछली पोस्ट में हमने थानेश्वर में सम्राट हर्ष के किले का जिक्र किया था। इस आधार पर हमने कल्पना की कि यदि कन्नौज में खुदाई हो तो हर्ष के किले की रूपरेखा लगभग ऐसी ही होंगी। किला गारे चूने की जुड़ाई से बना होगा। कन्नौज शहर काफी ऊंचाई पर बसा है। हर्ष का किला मौजूदा शहर के नीचे पाए जाने की संभावना ज्यादा है। आज हम देखेंगे कन्नौज का म्यूजियम, जिसमें मौर्य काल के पहले से लेकर आज तक प्राप्त मूर्तियां आदि अनेकों वस्तुएं म्यूजियम में व्यवस्थित की गई है। कन्नौज म्यूजियम में जितनी भी सभ्यताओं के आर्टिफैक्ट मिले हैं सभी कन्नौज से प्राप्त हुए हैं। कन्नौज में की गई खुदाई में मौर्य काल से पहले से आज तक लगभग सभी सभ्यताओं के प्रतीक प्राप्त हुए हैं। प्राप्त देवी देवताओं की मूर्तियों पर कन्नौज की मूर्तिकला की स्पष्ट छाप देखी जा सकती है। कन्नौज की मूर्तिकला का अपना अनूठा आयाम है। कन्नौज में जगह जगह खेतों खलियानों से प्राप्त मूर्तियां नारी, देव व जनजीवन से जुड़ी मूर्तियां विशेष उल्लेखनीय है। नारी मूर्तियां जेवरों से सुशोभित, नृत्य करती, झूला झूलती, दर्पण देखती, प्रेमी युगल में व मिथुन रूप में दर्शनीय है। कन्नौज की नारी मूर्ति दोनों पैर क्रॉस बनाते त्रिभंग मुद्रा में पाई जाती है। भारत में प्राचीन काल से मूर्ति पूजन की प्रथा है, जो आज भी जारी है। ये मूर्तियां योग व दृश्य संस्कृति का बेजोड़ नमूना है। सांस, शरीर, नाड़ी व भौतिक आयाम किसी भी शरीर अनुशासन के अवयव है। भारत में मूर्तियां पवित्र देवी देवताओं की छवि के रूप चिन्हित की गई है। देवी देवताओं को शारीरिक अनुशासन के माध्यम से बाक्सनुमा मंदिर में बैठाया गया है। शवनुमा इस मंदिर में मानो एक सृष्टि व अंतरिक्ष समाहित है। योग द्वारा भक्त एक पल के लिए हाथ जोड़ आंखें मूंद इस सृष्टि अंतरिक्ष में प्रवेश करता है। यही भक्ति योग है। शुद्ध आत्मा से कुछ पल के लिए ही सही ऐसी योग साधना से ईश्वर से साक्षात्कार संभव होता है। यही कारण है कि प्राचीन काल में जन जन को भक्ति योग से जोड़ने हेतु मंदिरों का निर्माण होता रहा है। ये है खेत खलियानों व खुदाई से प्राप्त अन्य बर्तन, खिलौने, तीर में प्रयुक्त होने वाली वस्तुएं। ये है हर्षकालीन विश्व का सबसे बड़ा घड़ा जो लोगों को आमंत्रण दे रहा है। और ये है Thaneshwarmuseum में व्यवस्थित सम्राट हर्षकाल की सामग्री। दोनों म्यूजियम में सामग्री में समानता का तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकता है। शेख चिल्ली परिसर के भीतर स्थित इस संग्रहालय में कुरुक्षेत्र के स्थलों से उत्खनन के दौरान प्राप्त की गई पुरातत्वीय वस्तुएं मौजूद हैं।
आठ दीवारों और चार मुक्त रूप से खड़ी प्रदर्शन मंजूषाओं वाली कुरुक्षेत्र दीर्घा में विभिन्न सांस्कृतिक अवधियों की चयनित वस्तुएं प्रदर्शित हैं। उत्खनन ने कुषाण एक से तीन शताब्दी ई, गुप्त चार से छह शताब्दी ई और राजपूत आठ से बारह शताब्दी तक की छह सांस्कृतिक अवधियों को उजागर किया है। इस दीर्घा में रखी गई महत्वपूर्ण वस्तुओं में कुछ उत्कृष्ट मूर्तिकला के नमूनों के अलावा मुद्राएं और मुद्रांकन, टेराकोटा की मूर्तिकाएं, टेराकोटा की पट्टियां, गहने, तलवार इत्यादि शामिल हैं।